Nepal अब ब्लैकमेलिंग पे उतर आया है। वहां की जो रूलिंग पार्टी है communist party Nepal Maoist centre, जिसके प्राइम मिनिस्टर पुष्प कुमार दहल हैं, उसी पार्टी की जो उप अध्यक्ष हैं पंपा भूसल, उनके द्वारा रिसेंटली एक स्टेटमेंट दिया गया जिसमें कि she said if the government of India does not show any interest in receiving the EPG report, the Nepal government should now take the initiative. ये वाला जो स्टेटमेंट है बेसिकली इसके मायने ये हैं कि नेपाल गवर्नमेंट ये कह रही है कि अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस रिपोर्ट को एक्सेप्ट नहीं करती है, पब्लिक नहीं करती है, तो हम लोग फोर्सिबली इस रिपोर्ट को यहाँ पे पब्लिक कर देंगे और हम लोग इंडियन गवर्नमेंट का वेट नहीं करेंगे। आप लोग देख सकते हैं ये वाली जो खबर है आज से कुछ ही दिन पहले इंडियन एक्सप्रेस में सामने आई थी, Nepal India should receive the EPG report as soon as possible, ये स्टेटमेंट दिया गया है वहां के माओइस्ट लीडर के द्वारा। बात करेंगे दोस्तों क्या है ये ईपीजी रिपोर्ट जिसके बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है, क्यों नेपाल चाहता है कि इस रिपोर्ट को इंडिया के द्वारा एक्सेप्ट किया जाए, पब्लिक किया जाए, एंड इंडिया का इस पर्टिकुलर रिपोर्ट को लेकर क्या स्टैंड है वो भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Unacademy अपने अल्टीमेट स्कॉलरशिप टेस्ट को एक बार फिर से लेकर आई है, जो कि पाँच मई को होने वाला है। इस टेस्ट में एनरोल नहीं किया है अभी एनरोल कीजिए। जो लोग इसमें टॉप करेंगे, अच्छे मार्क्स लेकर आएंगे, उनके लिए Unacademy की तरफ से स्कॉलरशिप्स और कई सारे इनाम जीतने का मौका भी यहाँ पे अवेलेबल करवाया जाएगा। All right, directly coming to the point, आज से आठ साल पहले की बात है, जनवरी 2016, जब नेपाल के प्राइम मिनिस्टर थे केपी शर्मा ओली, उस टाइम पे एक पैनल को गठित किया गया था। इस पैनल का नाम था ईपीजी पैनल, जिसका फुल फॉर्म था एमिनेंट पर्सन्स ग्रुप पैनल। और ये वाला जो पैनल था इसमें कुल मिला के आठ सदस्य रखे गए थे। चार सदस्य भारत की तरफ से थे और चार सदस्य रखे गए थे from the side of Nepal. इस पैनल का जो मैंडेट था वो केवल ये था कि आपको एक नई रिपोर्ट पेश करनी है जिसके चलते इंडिया नेपाल के बीच में जो 1950 वाली जो ट्रीटी हुई थी उसमें हम लोग क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं, उसमें हम लोग क्या-क्या मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं, इसको लेकर आपको रिकमेंडेशंस पेश करनी थी। ये वाली जो पैनल थी 2016 में गठित किया गया, लेकिन इसकी जो रिपोर्ट सामने आई थी वो कुछ सालों बाद, दो साल बाद 2018 में रिपोर्ट को तैयार कर लिया गया था, लेकिन अभी तक उस रिपोर्ट को किसी भी सरकार के द्वारा पब्लिक नहीं किया गया था। बेसिकली क्या तय किया गया था कि रिपोर्ट्स बना दी जाएंगी, बनाने के बाद दोनों रिपोर्ट्स को दोनों ही प्राइम मिनिस्टर्स, दोनों ही कंट्रीज के प्राइम मिनिस्टर्स को सौंप दिया जाएगा एंड उसको देखने के बाद, निरीक्षण करने के बाद दोनों ही जो प्राइम मिनिस्टर्स हैं वो उस रिपोर्ट को पब्लिक कर देंगे एट the same time. लेकिन हुआ क्या कि अभी तक उस रिपोर्ट को किसी भी देश के द्वारा पब्लिक नहीं किया गया। कहा जाता है कि कुछ-कुछ यहाँ पे रिपोर्ट के जो सेगमेंट्स थे वो लीक हुए थे, जिसमें कि कुछ-कुछ जो रिकमेंडेशन सामने आई थी वो ये थी कि रिपोर्ट में कहा गया है कि 1950 का जो treaty of peace and friendship है उसको रिप्लेस करेंगे, एक नई ट्रीटी लेकर आएंगे। कहा गया था कि India Nepal बॉर्डर को रेगुलेट करेंगे कि जो लोग हैं जो स्पेसिफिकली इंडिया से नेपाल की तरफ जाना चाहते हैं वो अपने आईडी कार्ड्स को पेश करेंगे जब वो इंडिया से नेपाल की तरफ बॉर्डर को क्रॉस करना चाहते हैं। लेकिन एज सच कोई भी इस रिपोर्ट को लेकर जो प्रॉपर इसका डॉक्यूमेंट है वो सामने पेश नहीं किया गया था। अब नेपाल क्या चाह रहा है? नेपाल काफ़ी लंबे अरसे से इस चीज़ को चाह रहा है कि ये वाली जो रिपोर्ट है इसको पब्लिक कर दिया जाए। जस्ट पिछले आठ नौ महीने पहले की ही बात है, 2023 अगस्त की आप लोग यहाँ पे खबर देखिए, नेपाल में एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया था बाय the टंका प्रसाद स्मृति प्रतिष्ठान, और ये जो इवेंट था ललितपुर में ऑर्गेनाइज किया गया था। ललितपुर नेपाल में एक म्युनिसिपैलिटी है जो कि काठमांडू के बिल्कुल नज़दीक पड़ती है। वहां पर इंटरेक्शन हुई थी और वहां पर भी यही वाली बातचीत चल रही थी। बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने, बहुत सारे लोगों ने कहा कि जो EPG report को बनाया गया था इसको जल्द से जल्द पब्लिक किया जाए। बल्कि ये वाला जो कॉन्फ्रेंस हुआ था इसमें यह भी कहा गया था कि अगर इंडिया इसको पब्लिक नहीं करती है, नेपाल को इस रिपोर्ट को अपने संसद में, अपने पार्लियामेंट में पेश कर देना चाहिए और forcibly by one way और the other इसको पब्लिक कर ही देना चाहिए। उस पर्टिकुलर जो वहाँ पे सेमिनार हुआ था, जो वहाँ पे इवेंट हुआ था, वहाँ पे नेपाल के पहले जो फॉर्मर डेप्यूटी मिनिस्टर रह चुके हैं और इवन फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर रह चुके हैं कमल थापा, वो भी उपस्थित थे। इन्होंने कहा था if the government of India does not receive the report prepared by the joint panel then the government of Nepal should receive it. इतना ही नहीं, वहां पर एक और एक्सपर्ट प्रेजेंट थे, उन्होंने तो साथ में ये भी कहा कि ये वाली जो रिपोर्ट है इसको एक प्रॉपर प्रैक्टिस्ड मॉडल के अलाइनमेंट के साथ बनाया गया था, ये कोई एकेडमिक एक्सरसाइज नहीं थी, क्योंकि इंडिया एक इमर्जिंग रीजनल और ग्लोबल पावर है, उसको अकाउंटेबल होना चाहिए and India should be more responsible towards its neighbours. ये सारी बातें पिछले साल अगस्त 2023 में ही कही गई थी और आज हम फिर से देख रहे हैं अप्रैल 2024 में जो नेपाल की रूलिंग पार्टी की उपाध्यक्ष हैं पंपा भूसल, उन्होंने भी सेम बात को दोहराया है, if the government of India does not show any interest in receiving the report, the Nepal government should take this particular initiative. In fact उन्होंने अपने स्टेटमेंट में यह भी कहा कि EPG report ही है, अगर उसको पब्लिक करते हैं तो उससे इंडिया और नेपाल के बीच में जो ओपन और पोरस बॉर्डर है वो रेगुलराइज हो सकता है और उससे नेपाल को काफ़ी मदद मिल सकती है। इतना ही नहीं दोस्तों, कई बार नेपाल यहाँ पर ब्लैकमेलिंग टैक्टिक्स भी अपना चुका है, ये कहते हुए कि अगर यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का जो पीएमओ ऑफिस है वो इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा तो हम लोग और भी कई तरीके हैं जिससे कि इस रिपोर्ट को पब्लिक कर सकते हैं। सबसे बड़ा सवाल तो यही आता है कि आखिरकार नेपाल इस रिपोर्ट को इतनी ज़्यादा पब्लिक करने की डिमांड क्यों कर रहा है। बेसिकली जो नेपाल इंडिया के बीच में जो फ्रेंडशिप ट्रीटी 1950 वाली थी, नेपाल उस चीज़ से काफ़ी नाखुश था। नेपाल को कई बार लगता है कि because of that treaty आज भी इंडिया नेपाल के जो घरेलू मुद्दे हैं उसमें दखल अंदाजी करता है। कई बार नेपाल को लगता है कि इंडिया नेपाल के चाइना के साथ जो संबंध हैं उनके ऊपर सवाल उठाता है। नेपाल का ये भी कहना है कि जो ओपन और पोरस बॉर्डर है उसमें इंडिया कई बार उसको मिसयूज़ करता है। ह्यूमन ट्रैफिकिंग हुई, ड्रग ट्रैफिकिंग हुई, करेंसी ट्रैफिकिंग हुई, ये सब चीज़ें करी जाती हैं। और साथ में नेपाल ये बोलता है कि क्योंकि हम लोग एक ऐसी कंट्री हैं जो कि इंडिया से घिरी हुई हैं, तो इंडिया हमें रेसिप्रोसिटी ऑफर नहीं करता, मतलब कि जित जितना कि हम इंडिया के लिए करते हैं उतना इंडिया हमारे लिए बदले में नहीं करता है। इसीलिए नेपाल को लगता है कि अगर EPG report को पब्लिक किया जाएगा तो जो भी यहाँ पे मॉडिफिकेशंस हैं उस 1950 की नेपाल ट्रीटी में, वो मॉडिफिकेशंस हमें देखने को मिल जाएंगी। अब सवाल आता है कि इंडिया का इस चीज़ को लेकर स्टैंड क्या है। इंडिया ने 2022 के बाद इस पर्टिकुलर चीज़ को लेकर कोई भी स्टैंड नहीं दिया है। इंडिया के जो यहाँ पे फॉरेन सेक्रेटरी हैं उन्होंने 2022 में बोला था, all I would say is the EPG report would be reviewed after it is submitted. मतलब कि इंडिया ने वो वाली रिपोर्ट को अभी तक पीएम ऑफिस को सबमिट नहीं किया है। और साथ में ये भी कहा गया it is yet to be submitted, I think the government will take into consideration only once it is submitted. In short कहा जाए तो इंडिया ने वर्चुअली उस रिपोर्ट को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया है। कारण क्या है किसी को नहीं मालूम। पॉसिबल रीज़न ये हो सकता है कि जब से नेपाल में दोस्तों लोकतंत्र आया है, हम सभी को मालूम है नेपाल में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। अगर आप देखें केवल 2018 से ही देख लीजिए, पिछले पाँच वर्षों में नेपाल में तीन अलग-अलग प्राइम मिनिस्टर आ चुके हैं। दो बार केपी शर्मा ओली, एक बार पुष्प कमल दहल और दो बार शेर बहादुर देउबा। हमें ये वाले अलग-अलग पीएम देखने को मिलते हैं। हर बार इनकी सरकारें बदलती रहती हैं, इनके गठबंधन चेंज होते रहते हैं, इनको खुद ही नहीं पता कि इनकी जो गवर्नमेंट है वो कितनी स्टेबल है या नहीं है। That could be one of the reason जिसके चलते इंडिया के द्वारा इस रिपोर्ट को अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया गया है। एक और बड़ा कारण यहाँ पर यह भी हो सकता है, जब इस रिपोर्ट को तैयार किया गया था उस टाइम पे नेपाल के जो पीएम थे वो केपी शर्मा ओली थे, जो कि हम सभी जानते हैं उनका जो झुकाव था वो चाइना की तरफ बहुत ज़्यादा था और उन्हीं की लीडरशिप के तहत during Covid nineteen period time उन्हीं के द्वारा नेपाल का एक नया मैप इशू किया गया था, जिसमें कि उन्होंने इंडिया के कुछ एरियाज को नेपाल के मैप का हिस्सा दिखा दिया था। क्योंकि उस टाइम पे फ्रिक्शंस बहुत बढ़ गई थी, there might be a reason कि शायद इंडिया इसलिए भी इस रिपोर्ट को यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। खैर जो भी है, लेकिन एक बात यहाँ पे बहुत क्लियर है कि नेपाल के टैक्टिक्स बिल्कुल सही नहीं है। बार-बार इस तरह के इवेंट्स ऑर्गेनाइज करना जहाँ पर इंडिया को ब्लैकमेल करना, इंडिया की फॉरेन मिनिस्ट्री को फोर्स करना रिपोर्ट को एक्सेप्ट करने के लिए, ये टैक्टिक्स ऑब्वियसली काम नहीं करने वाले हैं। इस तरीके से इंडिया कभी भी इस रिपोर्ट को एक्सेप्ट नहीं करेगा। और दूसरी चीज़ अगर आप देखें, जस्ट पिछले ही हफ्ते की बात है, नेपाल ने ये कहा था कि Nepal में सबसे बड़ा निवेशक भारत है, हम लोग भारत के इंटरेस्ट को हमेशा प्रोटेक्ट करेंगे, और आज नेपाल इंडिया को ब्लैकमेल कर रहा है कि पहले EPG Report को पब्लिश करो। तो ये क्लियरली बताता है कि नेपाल की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो है ही, लेकिन उनकी जो आइडियोलॉजिकल थिंकिंग है वो भी यहाँ पे क्लियर नहीं है, इसको भी उनको पहले अलाइन करना होगा। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताएं हमें कॉमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों बताना चाहूँगा कि Unacademy के लर्नर्स ने एक बार फिर से 2023 के UPSC एग्जाम में बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिया है। 315 से भी अधिक लर्नर्स ने क्वालिफाई किया है जो कि हमारे साथ जुड़े हुए थे UPSC एग्जाम की तैयारी के लिए। अगर आप भी अपनी तैयारी हमारे साथ शुरू करना चाहते हैं तो हमारे सेंटर्स नई दिल्ली के करोलबाग में, मुखर्जी नगर में और साथ में उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में आ चुके हैं। इन सेंटर्स में आपके लिए 2025 और 26 के कोर्सेज को अनाउंस कर दिया गया है और इन सेंटर्स में हम लोग आपके लिए current affair magazine coverage, interaction with educators, mentorship जैसी सारी सर्विसेज भी अवेलेबल करवा रहे हैं। अगर आप एनरोल करना चाहते हैं तो प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक बिटली लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आपको क्लिक करना है, अपनी जानकारी भरिए और हमारी टीम आपको प्रायोरिटी बेसिस पे रीच आउट करेगी। आपकी जो भी डाउट्स और क्वेरीज हैं उनको सॉल्व करवाया जाएगा। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.